ये एपिसोड समर्पित है सरकारी चीजों का दुरुपयोग करने वाले उन अफसरों के नाम जिनके निजी स्वार्थ ने हमें ये एपिसोड बनाने के लिए प्रेरित किया लुप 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 प्रीटी मैं बच्पन से एक सपना देखा करता था पढ़ लेकर बड़ा होँगा मेरी नौकरी लगेगी मेरी शादी होगी और अपनी सुन्दर सी बीवी को मैं सरकारी गाड़ी में बिढ़ा कर सहर करवाने लेकर जाया करूँगा प्रीटी आज मेरा सपना साकार हो गया है केमरान, एपरीद्द्द्वान फ्लॉप फ्लॉप सर, सर आज़ी दिन के चूटी चाहिए मेरे ब्रधरिन्हा का लड़का गुम हो गया, सर देखो वई, मुझे इस तरह के भाने बिलकुल पसं ने कल मैं हेड ओफिस गया था, वहां लोग इतने बढ़िया बहाने लगाते हैं कि दो दिन की चुटी दो मिनिट में मिल जाती है, और आप, आपके पास वही चार घिसेपिटे बहाने. सर, मैं कसम खाकर कहता हूँ, ये बहाना नहीं है सर, मेरी बीवी के भाई का लड़का वाकई गुम हो गया है सर, तो तुम उसे कैसे ढूड़ोगा बई, दफ्तर में एक फाइल तो तुम से ढूड़ी नहीं जाती, शेहर में बच्चा कैसे ढूड़ोगे, पुलिस को इतलाक ये उनका काम है, देखिए सर, मेरी पीवी के भाई का लड़का है, मेरा भी तो कुछ फर्ज है ना सर, मिस्टर बंडारी, तीन बज़े दफतर में टेंडर्स कुल लें, वहां भी आपका कुछ फर्ज है, लेकिन सर, वो टेंडर्स तो मैं वो, लेकिन वेकिन कुछ नहीं, म अपना जैकी पता नहीं कहां गुम हो गया, क्या, जैकी गुम हो गया, ओ, ढूदो भाई, इदर उद रोगा गहीं, साब बहुत दूदा, पता नहीं कहां चला गया, ओ यार, बड़े लाप्रवा आदमी हो, तुम्हें कितनी बार काया कि जैकी को बांध के रखा करो, साब जी सुबबे से तो बांध के रखा था, वो तो जड़ा जंगल पानी के लिए छोड़ा था जी, वापस ही नहीं आया, ठीका, मैं भेजता हूँ दफ्तर से किसी को, तब तक हूँ दूर मील लेके चात पे खड़े रो, मिस्टर मंडारी, येस सर, आप हमारे कुते जैकी को पहचानते हैं, सर, मैं तो आपके घर के चूहे तक को पहचानता हूं, सर, वो क्या कि जैकी कहीं गुम हो गया, तो सर, आप पुलिस को फोन कर देना, एस पी साब आपके दोस्ते हैं, आपकी मदद करेंगे, नहीं, जैकी शरीफ कुता है, उसे पुलिस की हवा भी ने लगन मेरा मतलबी वही ता, सर, के गाड़ी अवेलेबल नहीं है, हाँ, तो फिर आपको टेक्सी कर लें, जो भी कोई बिल होगा, बना ले ले, ठीक है, सर, स्टेशनरी का बना लूँ ना, जल्दी करें, अगर कुत्ते को कुछ हो गया, ना मैं घर का रोंगा, ना गहाट का, लेक कर दी, भाईया, आपका इंतजार करकर के अभी गए है, अरे क्या करूं सुधा, दफ्तर की गाड़ी मिली नहीं, ये टेक्सी ढूंडी तब आया, अच्छा, आप चल दी करें, बिट्टू के माम और चाचा को इतला करनी है, और उसके बाद आपको पोली स्टेशन भी जान के ये भी जान भी टिख दूल ये तो इक हम फिर ये 느का ग्तनी है, और के बाद बारे में वैसे ही पूछते रही है, थीक हह . सर, मैं जनाब की गण मेंजाणान भाद ऑपता लगा जनाब का बढ़ा जनाब का ऊह rättfully है . क्या उता हूं मिस्टर शर्मा मैं तो सुबह से बड़ा परिशान जब भी कोई फाइल उठाता हूं कुट्टे का मुस्कुराता हुआ चेरा मेरी आँखों के सामने आ जाता सर जनाब की परिशानी हमारी परिशानी है आप हुकम करें हम पता पता चान मारेंगे भेजा है मने मिस्टर भंडारी को गया बचारा टेक्सी करके सर मिस्टर भंडारी पे आपने विश्वास कैसे कर लिये सर वो तो टेक्सी लेकर अपने बच्चों को जूर गुमाने ले गया होगा ने ने वो ऐसा नहीं कर सकता सर उसकी आदत है सर अगर मुझे पता चल गया कि उसने टेक्सी का मिस्ट यूज किया मैं टेक्सी के पैसे उसकी तंख्वाँ से काट लूँगा और रेजिस्टर में उसके एप्सेंट लगा दूँगा सर अगर आप कहीं तो मैं कुशिश करके देखूँ आप पैचानते हैं हमारे जैकी को कैसी वात करने सर मुझे तो जैकी ने खुद अपने दांतों से दो दफा काटा सर ये निशान देगे कितने प्यारे निशान है मेरे हाथ पे ठीक है फिर अगर जैकी मेल जाए तो दूसरे हाथ पे भी कटवा लेना और निशान मिला लेना मैं टूथ्प्रिंट्स मिला लूगा सर लेकिन टेंडर्स का क्या करना है तेंडर्स फिर खोड लेंगा बहुत मेंटल टेंशन है पोस्पोन कर दो लो जी टेंडर्स तो पोस्पोन हो गए यह तो घर का ही राज हुआ जमर्जी टेंडर खोल दो जमर्जी पोस्पोन कर दो मुझे तो लगता है एमडी किसी खास पार्टी में इंटेस्टेट है पार्टी टेंडर्स भाने सकी पोस्पोन कर दिया हां, हो सकता है, कोई चक्कर हो यह order किसी औरी पार्टी को जाना हो नहीं, नहीं, order किसी और पार्टी को जाए नहीं सकता क्यों? अपने अंडी साब बड़े बांदार आदमी है एक पर जिससे advance पकड़ने, order उसी को जाता है इसका मतलब वो advance, आपी से लिया है मैना मतलब है, हो सकता है, कुछ जैनवन प्रॉब्लम हो हां हां क्यों नहीं हालो सर में बंधारी बोल रहा हूं जी हां बोलो बाई क्या प्रोग्रस है, पर्दा चला कुश सर कॉम्गरेशोलेशंच, बगवान का शुकर है सर अच्छा, जैकी मिल गया? नहीं सर, बिट्टू मिल गया, मेरे ब्रिदरला का लड़का सर. शट अप, नलाइक, इर्रिस्पॉंसिबल, काम चोड, ढफर, दिमाग ही नहीं चलता? सर, एसाँ जी के मैंने कोशिश की धी ढूणने की, लेकिन वो… तुम्हें कितनी बार कहा है, के मेरे आफिस की प्रब्लम्स में अपनी घ्रेली प्रब्लम्स मिक्स ना किया करो. प्रब्लम ही ऐसी थी तुछ? मैं जा रहा हूँ जैकी को ढूमने, और जब तक जैकी ना मिल जाए, अपना कोई रिस्तेदार ढूमना होने देना यह गंटा हो गया दिली का नंबर ही नि मिल रहा सर लगता है मिल गया गंटी तो जा रही है हलो, पृती जी है बूल रही है, जस्ट आ मोमन प्लीज, सहाँ बात करें हलो, प्रीटी हाँ, मैं बूल रहा हूँ मैं हाँ, जस्पाल जी, पैचान लिया हाँ आई यो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन वो क्या की हाँ हाँ, बोलो क्या बात है? क्या की जैकी का सुबा से पता नी चल रहा पता नी कहां गुम हो गया क्या? जैकी गुम हो गया? ने नी गुम नी हो सकता है, इदर उदर जला गया हो शायद वापिस आ जाए मुझे पहले ही पता था इससे अच्छा तो मैं उसे अपने साथ ले आती तुम घबराओ नी प्रीती, हम उसे ढूनने की पूरी कोशिश करेंगे हमारा सारा स्टाफ लगा हुआ है अगर जैकी को कुछ हो गया न तो मैं तो मैं दफ्तर से रुजाइन कर दूँगा वो M.D.E. क्या जिसका स्टाफ उसके कुते का ख्यालना रख सके ठीक है, लेकिन मुझे हर 15 मिनिट बाद फोन करके बताओ कि क्या प्रोग्रेस है तुम फिकर न करो प्रीती, मेरे दफ्तर के आदमी शहर का कुता-कुता चान मारेंगे माडम, लेटिस इंफरमेशन के मुताबक सिवल लाइन्स, डिफेंस एरिया, मॉर्डल टाउन और गांधी नगर में एक गली देख ली गई है लेकिन कुते का कुछ पता नहीं चला कौन से कुते का? जाकी का माडम तुम्हें जाकी को कुता कहते शरम नहीं आती? मेरा मतलब है क्या जाकी , जी का भी अबी कुछ पता नहीं चला Miss Rita, बड़े शरम की बात है हमें खुद बड़े शरम की बात है हमें खुद बड़ी शरम माडम ब। रॉंट बाड़ी, यॉरां आती जाब शकल तो मिलती है हम? जैकी जैकी, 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 कुर, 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 कु बिल्कुल इसी शेकल का ये कुटा हमारे M.D. साप का खो गया है आप ज़रा प्लीज इसकी रसीद दिखाएंगे रसीद? रसीद का क्या मतलब हमने को कुटा कस्टम से क्लियर करवाया है भई बाजार से खरीदा है नहीं फिर भी कोई ना कोई कागज तो इसका आपके पास होगा ही आप यहां से जाते हैं या कुटा खोलूँ जाता हूँ जाता हूँ हाँ राम से बख हाँ जी बोल रहा हूं जी बदा चला कुछ जैकी का भार देखो शाथ वापिस आ गया हो साब जी जाने वाले कभी नहीं आते जाने वाले की याद आती है मैंने तुम्हें कितनी बार काया यह शेर वेर मज़े मत सुनाय करो साब जी ऐसे मौके पर चुटकला तो अच्छा नहीं लगता ना बकवास बन करो और यह बताओ कि शर्मा जी तो नहीं तरह है शर्मा जी तो नहीं आये जी, एक ठेकेदर साव आये थे क्या कह रहे थे? वो छे कुत्ते बांध गये जी छे कुत्ते? हाँ जी, कह रहे थे ये एक छोटी सी बेंट है और कह रहे थे साब से कहना हमारे कोई वो टेंडर का ख्याल रखें जी करप्शन का लेवल भी कितना गिर गया मैं भी यही सोच रहा हूं साब मैं तुमसे नहीं कह रहा अच्छा जी, तो फिर मैं फोन रख दू? हाँ, रख दो, रख दो इक तो शर्मा पता नहीं कहां मार गया पता नहीं कहां ढूंड रहा है कुत्ते को इस कुत्ते की कुंडली के मुताबिक तो यह कुत्ता मिलना असंभव है इसका मतलब मेरी परमोशन भी असंभव है महाराज, किसी तरह यह कुत्ता ढुणवा दीजी मैं जिंदगी भार आपके चरन धोधो के प्यूँ मैसे चरन धोधोधो कितने दिन हो गया आपको मेरा मतलब है कुत्ते का कुछ पता ही नहीं लगरा महाराज किस तरफ गया है मेरे हिसाब से कुत्ता सीधे दक्षिन दिशा की तरफ गया है क्यों महाराज, लोग मीट खागे हड़ियां उस तरफ फेकते वहाँ किसी बस या ट्रक के नीचे आकर कुत्ते ने खुदकुशी कर ली खुदकुशी? हाँ बच्चा, कुत्ता अपने मालिक की आदतों से काफी तंग था कैसी बात कर रहे है पंड़जी, कुत्ते के मालिक तो उसको बहुत चाहते थे नहीं बच्चा, कुत्ते ने खुदकुशी मालिक से दुखी होकर ही की है मिस्सर शर्मा, जोच्शी की बात सही भी हो सकती है मैंने सुबह जैकी को गुसे में चपल मारी थी सर, जोच्शी बहुत इंटेलिजेंट है, दो सो रुपए तो उसकी फीस है खैर फीस की आप फिकर ना करें, कोई ना कोई बिल बना लेना लेकिन ये बात मेरी बीवी को पता नी चलनी चाहिए नहीं सर, वो जैकी का बड़ा ख्याल रखती थी सर, जैकी था भी बहुत प्यारा सर कई बार तो सर्दियों में मेरा कंबल उठाके जैकी पे डाल देती थी मैं चाहें सर्दी में सिकुडता हूँ, लेकिन उसने जैकी को कभी सिकुडने नी दिया सब कर्मों क फाले सर एक बार तो Mr. शर्मा ऐसे हुआ कि मैंने जैकी को उठाया हूआ था सीडियों से पिसल गया प्रीती ने अवास सुनी भागी भागी आई आते उसने जैकी को उठा लिया उसे गरम गरम दूद पिलाया हॉट वाटर बॉटर रखके दी और आप सर? मैं तो खेर दस पंदरा मिनिट के बाद जब होश आया तो अपने आप यूट गया था सर वैसे मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन अगर मिस्टर बंडारी टाइंग बे पहुंच जाते तो आज जैकी जिन्दा बिलता खेर अगर जैकी मर भी चुका तो उसकी लाश ज़रूर मिलनी चाहिए लाश सर? सर मेरा ख्याल है लाश रहने ही नहीं सर मैडम लाश देखके और परिशान होंगी वो तो ठीक है लेकिन दूसरे दफ्तरों माले क्या सोचेंगे? इतने बड़े दफ्तर का M.D. है कार है, जीप है, इतना स्टाफ है और अपने कुट्य की लाश तक नहीं डून सका? सर, अगर दफ्तर की प्रिस्टीज का सवाल है तो मैं प्रण करता हूँ तब तक वापस नहीं आऊँगा जब तक लाश नहीं मिल जाती वेरी गूट आइम प्रावड आफ यू थैंक यू सर और जाने से पहले जरा स्टैनों को भेज आँ मैं मिस्टर बंडारी का सस्पेंशन लेटर लिखवा ही दूँगा सर लेकिन चार्जिस सर चार्जिस नेगलिजिएं सब जूटी उसी की वज़ा से टेंडर्स पोस्ट पोन हुए है यूर राइट सर मिस्टर खना MD साब की बेवी सुबा की फ्लाइट से देली से आ रही है आपने उनको रिसीव करने जाना है और जो गाड़ी वे देली लेगे थी वो आपिस मंगवानी सर आप फिकर ना करें मैं फ्लाइट से दो गंटे पहले ही वहाँ पहुंच जाओंगा हाजी सर लाश मिल गई है लेकिन एक्सिडेंट की वज़ा से उसकी शकल बहुत बिगड़ चुकी है इसका मतलब जोट्शी ठीक ही कहता था सर जोट्शी का कहा घलत होई नहीं सकता कुट्टे ने बस के नीचे आकर इखुदकुशी की है तुम्हें कितनी बार कहा है कि खुदकुशी शब्ट का इस्तमाल ना किया करो अगर मेरी बीवी को पता चल गया तो ठीक है अब आप ऐसे करें कि लाश को किसी बड़िया से कपड़े में बेट कर घर ले आए और करना से कहना कि बर्फ की सेली का इंतजाम भी करें बर्फ सर? हाँ, जब तक प्रीती नहीं आ जाती हमें इंतजार करना होगा ठीक है सर, नो प्रॉब्लम सर सुनो, आप तो कह रहे थे कि एमडी साब का कुट्टा सफेद रंका है और जो लाश आपने बाहर बोरी में रखी है वो काले कुट्टे की है बई क्या करूँ, मैंने सारा शेहर चान मारा सिर्फ तीन मरे वो कुट्टे मिले और तीनों काले फिर? फिर क्या, इसे एक देर घंटा सफेद पेंड में रखेंगे अपने हाब सफेद हो जाएगा नहीं, अगर पकड़े गए तो? अरे नहीं पकड़े जाते वहाँ रोने धोने में किसी को खाग पता लगेगा मैं संभाल लूगा बस बही मुझे तो बहुत डर लगा है इसमें डरने की क्या बात है यही तो इमतहान की घड़ी है जरा सोचो, अगर सब कुछ ठीक ठाक हो गया तो भंडारी सिस्पेंड और मैं उसकी जगाँ डिप्टी मैनेजर एक और बूरी खबर है सुदा जैकी मर गया है और इल्जाम मुझे पे आया है आप पे इल्जाम? हाँ सुदा, सारे ओफिस में यही चर्चा है कि मैं अपने ब्रदिल्ला का लड़का ढूंता रहा और जैकी बस के नीचे आके मर के है यह जरूर किसी की साजिश है भई हो सकता है लेकिन अब मैं क्या करूँ मेरा M.D. तो नेगलिजिंस आफ ड्यूटी के विले से मुझे सस्पेंड कर रहा है अब कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा मुझे तो अब कोई रास्ता नजर नहीं आता एक रास्ता है वो क्या? आप बिल्कुल वैसा ही कुत्ता खरीदकर उन्हें प्रेजन कर दे भई लेकिन उन्हें तो जैकी का काम है भई हो सकता है बिल्कुल वैसा ही कुत्ता देकर उनका दिल बहल जाए और आपकी नौकरी बच जाए अरे मिसिस वोरा हलो मिसिस जहानी आप मिसिस जहानी आप बिल्ली नहीं करेंगी वहाँ तो सारा का सारा दफ्तर पहुँचा हुआ था और मिसिस जहर्मा वो तो इस तरह मगरमच के आंसुबा हारे थी कि मैं बता नहीं सकती अरे तो कौन सी नहीं बात है उसकी तो आदत ही ऐसी है याद नहीं लास्ट यर जब मिल्ली की डेथ हुई थी तब भी रोने में वही तो सबसे आगे थी वैसे मिसिस शर्मा को रोने की प्रेक्टिस बहुत है कॉलेज में भी तो वे ड्रामा कलब की प्रेजिदेंट थी चोलो जी जो भी है अफसोस करने तो मुझे भी जाना चाहिए नहीं बिल्कुल आपके हस्बंका तो पर्मोशन भी ड्यू है भी मैं ये कुटा आपको कैसे दे दूँ मैंने इसे पांच्सो रुपे में खरीदा है लेकिन भाई साथ मैं इसके लिए आपको पंदरा सौ रुपे तक देने को तयार हूँ पंदरा सौ रुपे दो ही दिन में कुटे की कीमत तीन कुणा बढ़ गई मैं सोच रहा हूँ आगमी को प्रॉपर्टी कुटो में इन्वेस्ट करना चाहिए भाई साथ फिर मैं सादा पका समझे हूँ हाँ पंदरान सौर पर ले आए और कुटा खोल कर ले जाए थैंकियू भाई साथ कि अशर्मा जी यस बिस बर फोलिम अन्हें ने बर्फ बहुत आगे सटे के श्रुट के लिए तो बहुत है अब शर्वत तो बनाना नहीं मिस्टर शर्मा, मैंने देखा है कुट्टे का रंग बढ़ रहा है क्या सर जैसे हमने जैगी को बरफ पे डाला वो तो काला होना शुरू हो गया सर अच्छली कुछ कुट्टे होते हैं इसी नसल के सर वो मरने के बाद थोड़ा रंग छोड़ते हैं अच्छा वो काफी बढ़िया नसल का था सर वो तो स्पेशिल इटालियन व्रीड है सर लेकिन मैंने यह भी पड़ा था कि ऐसे कुट्टों को मरने के बाग किसी कंबल में लपेट देना जाहिए सर ज्यादा देखना नहीं जाहिए ने आंखों पर बुरा असर होता होगा यह सर मैंने देखा आपकी जनरलोज काफी अच्छी है एक किप इटाप थैंकियू सर मेरे ख्याल से इन्हें कुछ खा लेना चाहिए भू कहा लगती है ऐसे मोखों पर पिंकी स्कूल से आई थी उसे खाना वाना खिला कर अपने लिए परोस ही रही थी कि जैकी की ख़बर सुने बस मेरा तो सारा खाना वहीं का वही धरा रह गया अरे मेरे साथ भी तो ऐसा ही हुआ मुझे जब पता चला मैं तो नंगे पाम ही भागी चली आई मेरे तो सेंडल्स भी बाद में वहरा साब उठा कर लाए बई शर्मा साब का भी यही हाल है जब से उन्हें जैकी के बारे में पता चला है उन्होंने पानी तक नहीं पिया वो तो शुरू से ही जैकी को बहुत प्यार करते थे उसके हर जनम दिन पर घुंगरू वाला पट्टा लाकर देते बहुत सची बात है हमें तो बहुत सद्मा लगा हाँ सद्मा तो लगता ही है अब देखो न मिसिस भट्टी बचारी की तो जबान ही चली गी डग सा वेस्टो बड़ी खुशी की बात है कि प्रीती की जबान ब आप अगर बिल्कुल जैकी की शकल का कुटा रेज कर ले तो हो सकता है उसे देख के एकुछ बोले तो जैकी जैकी जैसा कुटा कहां मिलेगा वो तो बड़ी रेर ब्रीड थी ये सर एक बार उसने मुझे काटा मेरे पेट में चौदा इंजेक्शन लगे बिल्कुल दर्द पीजाय करता इंजेक्शन वेख लूए अद भी मुझेद कर्दी शर्मा आपसे बन्दारी साहब मिलने आया है बन्दारी वो यहां क्या करने आ गया है अब है कि जिंदा है टीधो जैकीं जिन्दा है तो फीजिन्दा प्रिति देखो जैकी जिन्दा है एक्थिए जैकी आपने मुझे धोखा देने की कोशिश की मैं भी काऊँ कि कुटे का रंग कैसे बला रहा सुरी सर मिस्टर भंडारी यस सर आप कल से सीनिय डिप्टी मैनेजर तैंक यू सर और मिस्टरीटा यस सर आपने जो मिस्टर भंडारी का सस्पेंशन लेटर लिखा था उस पर मिस्टर शर्मा का नाम भादे गूमे बोस की बीवी कारों में खड़ाबाद की स्टाफ कतारों में यहां सोते हैं बाबू यहां सोते हैं बाबू सुस्ती में कर घर के काम वह जुस्ती में चमचों की तरकी मिंटों में औरों की बदली सकिंटों में यहां काम की कीमत जीरो है यहां बोस का चमचा हीरो है यहां की ब घर की की बच्छ उखए बन्मची तर्म की बड़ाद की बड़ाद की बड़ाद की की ब़ाद की बड़ाद की धके लुस्ती में झाल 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 झाल